हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम जो पढ़ने वाले हैं वो है हमारे पास एल्जेब्रा ऑफ डेरिवेटिव्स, यानी कोई दो फंक्शन होंगे, उनका अगर सम दिया हुआ है तो derivative रूल्स क्या होगा, सब्ट्रैक्शन है तो derivative रूल क्या होगा, मल्टीप्लाई है तो derivative रूल क्या होगा, एंड अगर एफ अपॉन जी डिवाइडेड है तो derivative रूल क्या होगा, और उनको किस तरह से हम प्रूव करेंगे ये हम पढ़ेंगे। पहले हम देखते हैं कि ये क्या है। If the function f and g define on a b and be differentiable at any point c belongs to a b, यानी कोई फंक्शन है हमारे पास दो एफ एंड जी, और दोनों ही फंक्शन ए बी में डिफाइन है और किसी पॉइंट सी पर डिफरेंशिएबल हैं दोनों point, then f plus minus g, f g and f by g are differentiable at c, यानी कि ये जो एफ और जी फंक्शन है ए बी में हमारे पास डिफाइंड है और सी पर डिफरेंशिएबल है। तो f plus minus g, f g and f by g are differentiable at c, and जो रूल क्या होगा वो हमारे पास होगा d f plus minus g, अगर सब्ट्रैक्शन और सम है तो f, f dash c plus g dash c, यानी कि अगर सम है तो सिंपली यहाँ से एफ डैश सी और जी डैश सी, और अगर मल्टीप्लाई है तो f dash c dot g c plus f c dot g dash c, and, and divided, divided है एफ अपॉन जी है, एफ बाई जी है, तो हम उसको लेंगे जी सी, पहले जी सी को सिंपली जी को जो फंक्शन होगा उसको सी पे value f dash c and f का derivative minus g dash c f c upon g c का होल स्क्वायर है। अब फ्रेंड्स हम ये देखते हैं d f plus minus g हो तो उस कंडीशन में हम किस तरह से निकालेंगे f dash g plus minus g dash c. तो पहले इसको प्रूव करते हैं। Function f and g are differentiable at c belongs to a b so, क्योंकि हमारे पास जो डेफिनेशन है उसमें हमने लिया था कि फंक्शन एफ और जी है वो डिफरेंशिएबल है ए बी में और सी पे भी डिफरेंशिएबल है, क्योंकि और सी जहाँ पे ए बी से है हमारे पास। Then limit x tends to c f x minus f c upon x minus c बराबर एफ डैश सी। ये हमारे पास सिंपली डिफरेंशिएशन की डेफिनेशन थी, limit x tends to f x, f x minus f c upon x minus c बराबर f dash c. And g, g के लिए हमारे क्या लिखेंगे हम, limit x tends to c g x minus g c upon x minus c बराबर जी डैश सी। अब friends d f plus minus g बराबर इसको क्या लिख सकते हैं, limit x tends to g f plus minus g, और ये जो फंक्शन है एक्स कुछ फंक्शन है तो f plus minus g x minus f plus minus g c x minus c. तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं इसको f x plus minus g x इसको simply and f c plus minus g c, x minus c यहाँ नीचे है हमारे पास।
तो यहाँ से हम इसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ से f x minus f c, यानी एफ एक्स ये नहीं रहेगा, sorry f x minus x c plus minus का जी एक्स रहेगा, प्लस माइनस का जी एक्स माइनस जी सी। तो यहाँ से ये होगा limit x tends to c f x minus f c upon x minus c plus minus limit x tends to c g x minus g c upon x minus c. तो ये हमारे पास क्या था एफ डैश सी और ये क्या था जी डैश सी। तो एफ डैश सी बराबर plus minus sorry f plus minus g differentiable of x बराबर सी बराबर f dash c plus minus g dash c, यानी कि हमारे पास जो फॉर्मूला आया वो आ गया हमारे पास एफ प्लस जी, अगर प्लस साइन हो derivative निकाल रहा हो तो d of f plus d of g at c पे, यानी इसको लिख सकते हैं हम f dash c plus g dash c. और अगर इसमें माइनस का साइन हो एफ माइनस जी सी, तो ये हमारे पास f dash c minus g dash c, simply इस तरह से हो जाएगा ये। अब फ्रेंड्स हम जब दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो, यानी एफ कोई फंक्शन है एक्स का, जी कोई फंक्शन है एक्स का, तो f dot g at c पर हम उसका डिफ्रेंसिएशन देख रहे हैं, differentiation of f dot g c. Then हम इसको क्या सो, सो लिख सकते हैं, सिंपली हम कोई अगर एक फंक्शन हो तो हम उसको क्या लिखते थे लिमिट के लिए, उस डेफिनेशन के लिए, डेफिनेशन ऑफ एफ क्या होता था, limit f x minus sorry limit x tends to c f x minus f c upon x minus c, ये होता था हमारे पास। तो इसी के बेस पे हमने इसको लिख दिया f g x minus f g c upon x minus c. यहाँ पे एफ कोई फंक्शन है एक्स का और जी कोई फंक्शन है एक्स का, यानी दोनों का मल्टीप्लाई हो रहा है ये। ये फ्रेंड्स इस तरह से नहीं है कि एफ जी का मतलब यहाँ पे f x dot g x है, ना कि इसको हम ये ले लें कहीं एफ कोई फंक्शन है जी एक्स का, इस तरह से नहीं है इसका मतलब। इसका मतलब ये है। इस कंडीशन में क्या होगा ये भी हम आगे बताएंगे। तो यहाँ से हमने f x dot g x minus f c dot c s, और साथ में क्या किया हमने इसमें f c dot g x को ऐड किया है यहाँ पे, और यहीं पे सब्ट्रैक्ट किया है, मतलब f c dot g x को ऐड और सब्ट्रैक्ट दोनों किया है हमने। तो यहाँ से हो गया हमारे पास। सबसे पहले हम जी एक्स कॉमन ले सकते हैं, जी एक्स कॉमन ले लिया तो f x minus f c, तो जी एक्स बाहर आ गया हमारे पास, प्लस यहाँ से एफ सी कॉमन ले लिया तो जी x minus ji C and x minus c. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम अलग अलग लिमिट, लिमिट को अप्लाई कर सकते हैं। Limit x tends to c g x f x minus f c upon x minus c plus limit x tends to c F c g x minus g c x minus c. तो फ्रेंड्स ये इसको हम अगर ध्यान से देखें तो दो फंक्शन है ये हमारे पास, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, limit x tends to c g c dot limit sorry x x tends to c f x minus f c upon x minus c. तो ये हमारे पास जी सी हो जाएगा सिंपली एक्स टेंड्स टू सी पे डॉट, और ये, ये क्या हमारे पास एफ डैश सी। तो ये हमारे पास यहाँ से हमने क्या किया है, ये जी सी हो गया एफ डैश सी प्लस इसी तरह यहाँ पे एफ सी, ये तो सी था ही, f c and g dash c. तो ये हमारे पास इसका मल्टीप्लिकेटिव रूल आ गया। अब फ्रेंड्स देखते हैं हम derivative rule for differentiation, यानी अगर एफ बाई जी एम की दो फंक्शन है जो एक फंक्शन दूसरे फंक्शन को डिफाइन डिवाइड कर रहा है तो उस कंडीशन में हम उसका derivative किस तरह से निकालते हैं। तो ये सिंपली हमने क्या किया है, जैसे हम पहले कर रहे थे, ये अगर सिंग-, सिंगल फंक्शन हो तो limit x tends c, f x कोई फंक्शन है उसका derivative निकालना है हमारे, हमारे पास सी पर, तो उसको f x minus f c x minus c ये लिखते थे। तो हमने यही क्या है, यही क्या है, f upon g x minus f upon g c x minus c. तो एफ जो फंक्शन है एक्स का, f f x upon g x minus f c upon g c x minus c. तो यहाँ हमने क्या किया, इसका एलसीएम ले लिया पहले, तो अगर एलसीएम ले लिया तो g x dot g c LCM आएगा, एक्स माइनस सी मल्टीप्लाई में हो जाएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो जी सी का यहाँ पे मल्टीप्लाई, जी एक्स का यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा f x dot g c minus f g x dot f c and g x dot g c x minus c, ये हो गया हमारे पास। अब friends limit x tends to c, अब क्या किया हमने, f x dot g c को सेम रखा है और एफ सी डॉट जी सी का हमने ऐड किया है, इसमें एफ डॉट जी सी को ऐड किया है और एफ सी डॉट जी सी को सब्ट्रैक्ट किया है, यानी पहले इसको सब्ट्रैक्ट कर लिया उसके बाद इसको ऐड कर दिया, और ये minus g x c f s ये रहा हमारे पास and g x g c dot x minus c ये रहा। Now limit x tends to c g c g x dot g c f x minus f c, यानी क्या किया हमने इसमें से जी सी को कॉमन ले लिया, तो f x minus f c f x minus f c और एफ एक्स जो जी सी कॉमन लिया उसके नीचे हमने जी सी अपॉन जी एक्स का पुट कर दिया और एक्स माइनस सी को यहाँ पुट कर दिया, क्योंकि ये अब क्या बन गया हमारे पास, अगर इसको हम ध्यान से देखें इस पार्ट को, तो ये हमारे पास सिंपली derivative बन रहा है, एफ, एफ डैश एक्स बन रहा है। तो हमने इसको अलग पुट, पुट किया। इसी तरह से यहाँ पे हमने क्या किया है इस पार्ट में इस पार्ट में क्या है, हमने माइनस एफ सी को कॉमन ले लिया, माइनस एफ सी को कॉमन ले लिया तो g x minus g c upon x minus c और g x dot g c यहाँ पे है ही, तो ये हो गया हमारे पास। अब हमने लिमिट अप्लाई की तो फ्रेंड्स जी सी तो जी सी रहेगा एंड ये हो जाएगा एफ डैश सी और ये जी सी का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे भी लिमिट अप्लाई होगी तो ये जी सी हो जाएगा, जी सी का whole square minus f c g dash c g c का होल स्क्वायर। तो जी सी का होल स्क्वायर हमने पूरा नीचे कॉमन ले लिया, नीचे सॉरी एलसीएम ले लिया, तो ये हो गया g c minus f dash c minus f c g dash c, जो कि हमारे पास इसका derivative रूल है।